अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों ने माइग्रेशन के लिए अप्लाई किया हुआ है। बहुत सारे दोस्त ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि सर हमारे pi coin माइग्रेशन के बाद पता नहीं किस अकाउंट में चले गए हैं, यानी कि किसी अननोन एड्रेस के ऊपर उनके pi जो कॉइन है वो ट्रांसफ़र हो जाते हैं, उनको पता भी नहीं होता। आपने इस चीज़ से किस तरह बचना है, ये मेन मुद्दा है आज की मेरी इस वीडियो का मेन टॉपिक, ये मैंने डिस्कस करना है। इसके अलावा आप लोगों को पता है इसकी जो लास्ट अपडेट आई थी नोड रनर की, नोड उनके लिए जिन्होंने कंप्यूटर के ऊपर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करके उसको यूज़ किया था वो उनके लिए। अगर आप मोबाइल के ऊपर सिर्फ यूज़ कर रहे हैं तो उस अपडेट के साथ आपका लेना देना नहीं है, लेकिन इन फ्यूचर आपने नोड भी रन करना ही करना है, तो इसलिए आपका भी डेफिनेटली आपको पता होना चाहिए नोड क्या है, उसको कैसे यूज़ करना है, उसका नेक्स्ट वर्जन आया, उसमें क्या क्या चेंजेस आई हैं, वो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। वो मैंने लास्ट वीडियो में बताई थी कि आपने नोड किस तरह यूज़ करना है, उसमें क्या क्या चेंजेस आई हैं। वो वीडियो आप देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी या ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा उसका। अब मेन जो चीज़ है कि आपकी माइग्रेशन के लिए पहले तो ये क्वेश्चन है कि हमारी केवाईसी के लिए नोटिफिकेशन नहीं आ रहा, तो उसके लिए आपने सिंपल वेट करना है। थर्टी डेज़ तक कॉन्टीन्यूसली आपने माइनिंग करनी है। ये दो काम आपने करने हैं, वेट करना है और माइग्रेशन सॉरी माइनिंग जो है वो कॉन्टीन्यूसली आप लोगों ने करनी है। दूसरी चीज़, अब यहाँ पे ये क्वेश्चन आता है कि हमने माइग्रेशन एप्लीकेशन के लिए अप्लाई कर दिया हुआ है, केवाईसी के लिए अप्लाई किया हुआ है, एप्लीकेशन सबमिट की हुई है, लेकिन अंडर रिव्यू है, अंडर प्रोसेस है, उसको कैसे प्रोसेस करें? तो वो भी कोर टीम करेगी, उसमें कोई बंदा, कोई यूट्यूबर, कोई कोई बंदा आपकी हेल्प नहीं कर सकता। अगर आपने अच्छे तरीके से, सही तरीके से एप्लीकेशन जो है वो सबमिट करवाई थी तो वो बहुत जल्दी अप्रूव हो जाती है। अगर लेट हो रही है it means आपकी उसमें कोई ना कोई गलती होगी। उसके बाद मेन चीज़, आपने चेकलिस्ट के ऊपर ग्रेस पीरियड चल रहा है, अगर आपका टाइम पीरियड रुका हुआ है it means कि आपकी तरफ से कोई गलती नहीं है, ये कोर टीम की तरफ से कोई ना कोई मिस्टेक है, उनका कुछ सिस्टम एरर है। लेकिन अगर आपका टाइम चल रहा है it means कि आपकी वजह से कोई गलती है, आपने कोई ना कोई मिस्टेक की होगी। आता हूँ मेन टॉपिक के ऊपर कि आप लोगों ने कैसे चेक करना है। आपने सबसे पहले तो आना है, ये तीन लाइनों के ऊपर आपने क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोगों ने क्या करना है, मेन नेट के ऊपर आ जाना है। अच्छा, मेन नेट के ऊपर आके आप लोगों को यहाँ पे ये मेन नेट चेकलिस्ट मिल जाती है। आपने ये मेन नेट चेकलिस्ट को ओपन कर लेना है। अब यहाँ पे जो मेन चीज़ है वो मैं समझाने लगा हूँ, वो आप लोगों ने गौर से देखनी है। मुझे पिछले एक हफ्ते में, पिछले हफ्ते में काफ़ी लोगों ने मैसेजेस किए कि हमारे नंबर तीन पे जो चेकलिस्ट में नंबर तीन है उसमें कोई एड्रेस और लगा हुआ है और जो नंबर नाइन स्टेप है उसमें एड्रेस कोई और लगा हुआ है। It means के माइग्रेशन वाला नंबर नाइन में वो एड्रेस शो होगा जिसमें आपके पॉइंट्स की माइग्रेशन होगी, ठीक है। वो आपको स्क्रीनशॉट ऊपर नज़र भी आ रहा है। अब यहाँ पे जो मेन चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, अपनी सबसे पहले अगर आपकी माइग्रेशन हो चुकी है या माइग्रेशन नहीं हुई, आपने चेक करना है कि आपके नंबर तीन में और नंबर नाइन में जो एड्रेस लगा हुआ है वो एड्रेस आपका सेम होना चाहिए। अगर आपका एड्रेस सेम नहीं है तो आप लोगों ने उस चीज़ को चेंज करना है।
वो कैसे करना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। अब एड्रेस कौन सा होता है, ये नीचे लिखा हुआ है नंबर तीन में योर कंफर्म्ड वॉलेट एड्रेस, ये लिखा हुआ है। कुछ ए बी सी वाले कुछ फिक्रे लिखे होते हैं, कोई वर्ड नहीं होता, कुछ वर्ड्स यहाँ पे अल्फ़ाबेट कुछ लिखे होते हैं, ठीक है। उसके बाद नंबर नाइन पे अगर आएँ तो यहाँ पे क्योंकि मेरा अभी नंबर नाइन माइग्रेशन नहीं हुई, इस वजह से मेरा यहाँ पे एड्रेस शो नहीं हो रहा। अब जिनकी माइग्रेशन नहीं हुई डेफिनेटली वो यहाँ पे चेक नहीं कर सकते कि उनका एड्रेस आया सेम लगा हुआ है या नहीं सेम लगा हुआ। अब ये तो माइग्रेशन होगी तो पता चलेगा। हाँ, आप लोगों में से अगर कुछ लोगों की माइग्रेशन हो चुकी हुई है तो वो लोग चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे नंबर नाइन पे उनका जो एड्रेस लगा हुआ है और नंबर तीन पे जो एड्रेस लगा हुआ है वो सेम है या नहीं है। अब ये एड्रेस आपको कहाँ से मिलेगा? अब एक चीज़ और भी है कि आपने ये चीज़ भी वेरीफाई करनी है कि नंबर तीन में जो एड्रेस लगा हुआ है वो एड्रेस और आपका जो वॉलेट है उसमें जो आपने पब्लिक एड्रेस देना है, ये जो एड्रेस है वो दोनों सेम है कि नहीं सेम। अब यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो मेरा जो एड्रेस है उसके लास्ट में सी के सी लिखा हुआ है। अब मैं यहाँ पे अगर बैक आ जाता हूँ और मैं पाई ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। पाई ब्राउज़र मेरा ओपन हो गया। अब मैंने यहाँ से सिंपल अपना वॉलेट जो है, इस वॉलेट को मैंने ओपन कर लेना है। उसके लिए आपको पासफ्रेज चाहिए, या अगर आपने फिंगर पे इनेबल किया हुआ है तो मैं फिंगर पे सिंपल इसको यहाँ से अनलॉक कर सकता हूँ। तो यहाँ पे पाई वॉलेट को आपने ओपन करना है। पाई वॉलेट को ओपन करके तो आप लोगों ने यहाँ पे ये ऊपर एड्रेस लगा हुआ है आपका, ये एड्रेस आप लोगों ने यहाँ से चेक करना है कि आपका एड्रेस जो है वो सेम है या नहीं सेम। तो ये चीज़ आप लोगों ने लाजमी करनी है, इस चीज़ को आप लोगों ने इग्नोर नहीं करना। तो कहा कि जब आपको कल की कल को आपकी जब माइग्रेशन होगी तो वो आपकी इसी एड्रेस के ऊपर होगी। अगर आप लोग ये देखेंगे कि आपका वहाँ पे एड्रेस कोई और है, एप्लीकेशन में कुछ और लगा हुआ है, तो फिर आपकी जो माइग्रेशन है वो किस एड्रेस पे होगी, ये आप लोगों ने अब डिसाइड करना है। यहाँ पे मैं अगेन मेन नेट चेकलिस्ट में आ जाता हूँ। तो आप लोगों ने यहाँ पे मेन नेट चेकलिस्ट जो है इसको ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपने ये लाजमी देखना है नंबर तीन के ऊपर जो एड्रेस लगा हुआ है वो और आपका वॉलेट एड्रेस सेम होना चाहिए। अगर आपकी माइग्रेशन हो चुकी है तो नंबर तीन वाला एड्रेस, आपके वॉलेट वाला एड्रेस और नंबर नाइन वाला एड्रेस, सारी चीज़ें जो हैं वो सेम होनी चाहिए। अगर आपकी सेम नहीं है तो आपने सिंपल जो नंबर तीन वाला स्टेप है, ये जो आपका ये वाला नंबर तीन वाला स्टेप है, इसके ऊपर आपने सिंपल क्लिक करना है और आपने यहाँ से कंफर्म योर वॉलेट जो है उसके ऊपर आपने क्लिक करना है। अब यहाँ पे वो कह रहा है कि अपना पासफ्रेज जो है वो यहाँ पे एंटर करें। अब मैं यहाँ पे पासफ्रेज एंटर करूँगा, ऑटोमेटिकली वो मेरा एड्रेस जो है वो वहाँ से पिक कर लेगा। अगर मेरा एड्रेस चेंज हो चुका है, इधर चेंज है उधर कुछ और है, तो आप लोग जो है वो इस तरह करके तो उसको पिक करवा सकते हैं।
अच्छा, ये चीज़ तो हो गई, आपने वेरिफिकेशन करनी है। अब जिन लोगों का सेंड हो चुका है, अब मोस्टली लोग क्या कर रहे हैं, बाहर के गोरे लोग या कुछ लोग आपको कोई लिंक भेजते हैं, कोई वीडियो भेजते हैं, आप उस लिंक के ऊपर क्लिक करते हैं तो आपका जो वॉलेट है वो हैक हो जाता है और आपके सारे कॉइन जो हैं वो गायब हो जाते हैं। तो कोशिश करें किसी भी लिंक के ऊपर क्लिक ना करें। लोग आपको लालच देते हैं कि हम आपको बीस डॉलर, पचास डॉलर, सौ डॉलर का एक pi coin लेंगे, तो आप लोग जो है वो उनका अपना जो है वो सेंड कर देते हैं या उनको अपना एड्रेस दे देते हैं। प्राइवेट की आपने किसी के साथ शेयर नहीं करनी, वो आपकी प्राइवेट की है। प्राइवेट का मतलब ही यही है कि वो आपने किसी के साथ शेयर नहीं करनी। तो ये कुछ चीज़ें थी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं मेरे ख्याल से, और आप लोगों को ये सारी चीज़ें देखनी चाहिए। अगर आप लोग चाहते हैं कि आपको माइग्रेशन अगर हो जाए तो वो आपको ही मिले, किसी और को ना मिले, तो ये चीज़ें आपने लाजमी देखनी है। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।